मुझे यह मैं शब्सक्रीwed मैं अब यह अपनी जाती है था जाती है कोड़ के छूर्वमक न norm his देखे किसे पोशिचन लेके आपको फ्रेंट वॉकिंग करनी है देखिए इस तरीगे से तेगे ना है यह चलना है आपको जो इस तरीगे से जाना है आपको अधिए अधिए है उसके भाद हाप स्कॉट पोजिशन लेकर आपको इदर साइड़ वोकिंग करनी है यह यह आपकी थाइ स्ट्रॉंग करने के लिए बहुत ही जबर्चस्त और बहुत ही चांदार एक्साइज आए जिन लोग भाईयों की रणिंग करते सामें थाई वर जाती है वह यह एक्साइज जरूर करें आपको देखाता हूं साइट से आपको अब आपको हाप स्कॉर्ट पोजिशन लेकर बैक जाना है देखिए बैक इस तरीके से यह देखो बाकी गुरूप उदर कर रहा है वह देखो वहाँ चल रही है कि इससे आपकी थाई बहुत स्टॉंग हो जाएगी और आपको रणिंग में मज़े आ जाएंगे भाई आपकी इससे रणिंग स्पीड भी बढ़ेगी पैरों की स्टेंथ बढ़ेगी ठीक है न और था सब्सक्राइब होना बंदोस आएगी क्योंकि इससे बहुत मताईगी बैस्ट एक्साइज मानी जाती है और भी आगी अभी और भी बहुत सारी एक्साइज में आपको आगे वीडियों में दिखाता हूं मैं यह फ्रॉग जंप है देखिए किस तरीके से आपको पोजिशन रखनी है बोडी की और स्लोली स्लोली चलना है आपको ठीक है यह आपकी थाई में पावर बढ़ाने के लिए बहुत ही जबर जस्ता एक्साइज है यह आप एक डिस्टेंस मैंटेन कर लें ठीक है जैसे 10 मीट पावर जोगिंग करें आधा यह जब लिए है तो यह जरूर ट्राइब और करना ही है आपको अच्छी रेनिंग बनाना चाहते हैं तो और वीडियो अच्छा लागे तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें जिससे अबी लोगों जाए कि यह हाई बाइबरेशन है देखिए किस तरीके से पैरों का मुवमेंट जाना है यह आपकी सबसे प्यारी और सबसे संदार एक साइज है यह कर ली तो यह समझे लोगा आपकी रनिंग बहुत तंगडी बन जाएगी वाई वन मोर सेट वन मोर सेट वन मोर सेट यह एक साइज आपने कर ली तो आपकी थाई में तनी ज्यादा बावर आजाए कि मज़े आजाएंगे आपको रनिंग में यह यह समझ लीजे बहुत ही स्ट्रोंग और बहुत ही स्ट्रेंथ देने वाली एक साइज है यह गोड़ लड़के जहिंद भाईयो अभी आपने जो एक साइज देखी है वो सब थाई के लिए में के लिए जवड़ पडर चशी निकालने के लिए जरूर एक साइज करहा हैं हम लोग यह रेग्लार करते हैं मतलब जो मारा चीव है उस तरीके से हम लोगह करते रहते हैं इसलिए वाल बैस्ता इ oversight निकालते ब्स nåव निकालना हमारा रिवाज और सो प्रसेंस सेलेक्शन देना हमारा रिवाज है है कि नहीं है भारत बातागी जो भी आपके लिए एक बहुत ही सुनेरा और बहुत ही अच्छा आउसर है जहां जिन कोचंगों में जाके आप मतलब मौटी देकर त्यारी करोंगे उतने में हमारे तैयारी कर लोगे आप लोग ठीक है मतलब रहने खाने का खर्चाप को देना है और बाकि कोई भी फीज नहीं है यहां पर ठीक है अब या और जिन लोगों को हमारे सेलेक्शन देखने है तो इंस स्ट्राग्राम पर मेरी आइडिया कोसल डिफेंस अकडिमी के नाम से वहां जाकर आप चेक कर लेना कि सेलेक्शन कितने दे रहे हम लोग और रिकॉर्ड कितना है हमारा और यूट्यूब पर कम्यूटी में जाके देख लेना सारे फोटूस डालता हूं सेलेक्शन के सब और ए एक्सी लाइंट देना भी हमारा रेवाज है वहीं तो कोसल डिफेंस अकडिमी में एडिमीशन चालू हूं वहीं जाहें